हलो फ्रेंड्स, स्वालकम टो आवर चैनल, मैं हूं मिश्टी और आप देखे हैं हमारा चैनल सौचलता है आज के हमारी रसीपी है चिकन बर्गर तो चलिए शुरू करते है यह पीपर चिकन बर्गर एक कम्प्लिट मील है क्योंकि इसमें करीबन 40 ग्रम कार्बोहाइड्रेट, 7 ग्रम फैट और 30 ग्रम प्रोटीन है तो चलिए देख लेते हैं कैसे इसको तयार करना है पहले हम चिकन को मैरीनेट करेंगे दो टीस्पून ब्लैक प्रेपर सॉल्ट उट्टेस हाफ टीबियस सुया सॉस हाफ टीबियस जिंजर गालिक पेस्ट हाफ टीबियस लेमन जूस के साथ हम यहाँ पे दो बर्गर बनाएंगे इसलिए दो चिकन ब्रेस लिए है आप चाहे तो चिकन की कोई भी बोनलेस पार्ट ले सकते हैं और चिकन को हम 30 मिट के लिए छोड़ देंगे और इस टाइम पे हम सॉस तैयर कर लेंगे इसके लिए हमें चाहिए अगर आपके पास सॉया सॉस नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं यह देखिए यह दिखने में एकदम पीजा सॉस की तरह लग रहा है हमारे सॉस तयार है अब हम बन को शेक लेंगे बन शेकने के बाद ही हम चिकन को पकाएंगे इसके लिए हम पैन में एक टेबल स्पून तेल डालेंगे और इसको अच्छी तरीके से पैन की ऊपर फैला देंगे चिकन की 30 मिनिट हो चुकी है चिकन को हम एकदम लो फ्लेम में ही पकाएंगे और 10 से 15 मिनिट के अंदर ही हमारी चिकन बन कर तयार हो जाएगी और एक बात अगर आप ओयल कीप करना चाते हैं तो चिकन को आप रोस्ट कर सकते हैं या तो ओवेन में पकाएंगे और एक चिकन की ऊपर हम चीज डालेंगे क्योंकि एक बर्गर हम चीज से बनाएंगे और अगर आप ऐसे तरके से शैलो फ्लाइ कर रहे हैं तो दो टीशू से ऐसे करके सारी ओयल निकल सकते हैं हम चिकन पीस को दो हिस्तों में टुक्रा कर लेंगे अब हम दूसरे चिकन की पीस को भी निकल लेंगे और बर्गर तयार करना शुरू करेंगे पहले बर्गर बान की उपर थोड़ी सी सॉस लगाएंगे फिर उसके उपर एक टुक्रा चिकन के पीस डालेंगे फिर देंगे कैबेज लीव आप इसकी जगा सलाट लीव भी यूज़ कर सकते हैं फिर इसके उपर चिकन की और एक टुक्रा रखेंगे फिर टमाटो स्लाइस और ओनियन स्लाइस देके बर्गर बन की उपर की हिस्सों में थोड़ी सी सॉस लगाके इसको परूसेंगे और ऐसी तरीके से एक और बन हम तयार कर लेंगे यह बर्गर बहुत हेलदी और टेस्टी है तो जल्दी इसे घर पे ट्राइ करें और हमें बताइए यह कैसी है हमारी रेसीपी शौतरुपमिष्टी की हर एक रेसीपी डीटेल में जानने के लिए आप हमारी ब्लॉक चेक कर सकते हैं हमरे बारे में और जानने के लिए आप हमें इंस्टा पेज में फालो कर सकते हैं लिंक डेस्क्रिप्शन में हैं अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए हमसे कुछ कहना हो तो कामें कीजिए और ऐसे आने बड़े वीडियो देखने के लिए हमरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइक जरूर दबाएजिए